तो गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज अपन लेके आए Nursing Success के अंदर कुछ इंटरेस्टिंग और कुछ अद्भुत चीज़ें जो आपके एग्जाम में आती है, तो उनसे आने वाले क्वेश्चन बहुत बार गलत भी कर बैठते हैं अपन, तो उनको गलत ना करें उस पर्पज से हमने ये क्लास लेके आए हैं। और आज अब जो भी क्लासें आएगी वो उन्हीं टॉपिक पे बात की जाएगी जिनसे hundred and one percent question आने के चांस है। तो मैं सभी का वेलकम, नमस्कार सभी को। तो अपन डिस्कस करने वाले हैं एक अद्भुत चीज के बारे में जिसका नाम है MGSO। MGSO4 drug के बारे में आप सभी ने सुना होगा कि ड्रग अपन pregnancy के अंदर ज़्यादातर ये काम में लेते हैं और उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट भी देखने को मिलता है। तो अपन बात करते हैं MgSO4 के बारे में। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि MgSO4 एक तरह की क्या है, टोकोलाइटिक ड्रग है। टोकोलाइटिक ड्रग, अब टोकोलाइटिक ड्रग होती क्या है, ऐसी ड्रग जो क्या करती है, नर्वस सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है उसको क्या करती है, डिप्रेस करती है। उस उन ड्रगों को क्या बोलते हैं, टोकोलाइटिक। और ऐसी ड्रग जो क्या करती है, एंटी सीजर नाम से जानी जाती है, एंटी सीजर, एंटी सीजर नाम से जानी जाती है, उनको क्या बोलते हैं, टोकोलाइटिक ड्रग। या फिर ऐसी ड्रग जो क्या करती है, मस्कल्स, मसल्स रिलैक्सेंट होती है। और वो मसल्स, मसल्स में भी कौन सी muscle, smooth muscle, smooth muscle के अंदर जो रिलैक्सेंट ऐसी ड्रग जो मसल्स रिलैक्सेंट होती है, मसल्स को रिलैक्स करती है, वो क्या करती है, टोकोलाइटिक ड्रग कराती है। अब टोकोलाइटिक ड्रग, ड्रग के बारे में मैंने बता दिया कि ये काम करती है। MgSO4 एक तरीके से क्या है, टोकोलाइटिक, जिसका नाम क्या है, Magnesium sulphate. ये क्या है, Magnesium sulphate ड्रग है। अब इस ड्रग का अगर मान लो ओवरडोज हो जाए, ठीक है, सबसे पहले बात आती है ओवरडोज। अब इससे एक क्वेश्चन आता है कि MgSO4 का एंटीडोट क्या है। अगर किसी चीज का ओवरडोज आता है तो उसका एंटीडोट क्या है, कैल्शियम ग्लूकोनेट। एक ग्लू-, कैल्शियम ग्लूकोनेट नाम का इंजेक्शन आता है जो क्या है, एंटीडोट है किसका, MgSO4, ठीक है। अब तो इसके बाद में अपन इसके बारे में यूजेस के बारे में बात करेंगे कि इसका यूज कहाँ पे होता है। तो इसका यूज अपन बात करते हैं, यूज कहाँ, कहाँ पे होता है इसका यूज, एक मिनट, यूजेस कहाँ पे होता है, यूजेस होता है इसका एक तो स्टॉपिंग प्री टर्म लेबर, ठीक है। अब क्या होता है कि जब जो MgSO4 देते हैं अपन, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, जब सीजर की कंडीशन आती है किसी प्रेग्नेंट लेडी को, उसमें क्या होता है, प्री टर्म लेबर होने की चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो उसको रोकने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए या प्री टर्म बर्थ को प्रिवेंट करने के लिए अपन क्या देते हैं, MgSO4 देते हैं। तो फर्स्ट नंबर क्या हो गया कि prevent, prevent प्रीटर्म बर्थ, ठीक है, या preterm pregnancy, preterm pregnancy, इनको रोकने के लिए अपन क्या देते हैं, MgSO4 देते हैं। सेकंड नंबर आप, सेकंड नंबर लिखो आप कि अपन देते हैं सीजर को रोकने के लिए, सीजर को रोकने के लिए, ठीक है, प्रिवेंट करने के लिए। अब सीजर किन में आते हैं ये आपको पता है कि एक्लेम्पसिया, एक्लेम्पसिया और प्री एक्लेम्पसिया, एक्लेम्पसिया और प्री एक्लेम्पसिया के अंदर क्या आती है, सीजर आती है। तो एक्लेम्पसिया और प्री एक्लेम्पसिया के बारे में मैं आपको अदर क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे कि इसके अंदर होता क्या है। इसके अंदर क्या होता है, जैसे कुछ हल्का बहुत अपन देख ही लेते हैं कि एक्लेम्पसिया और प्री एक्लेम्पसिया में क्या होता है कि जो हाइपरटेंशन है, ठीक है, <clears throat> जैसे अपन प्री एक्लेम्पसिया के अंदर बात करते हैं तो हाइपरटेंशन, ठीक है, और एडिमा, एडिमा इतना इंपॉर्टेंट नहीं, जरूरी नहीं कि एडिमा होगा ही होगा, ठीक है, लेकिन एडिमा अगर हाइपरटेंशन और एडिमा दोनों दिख जाए तो उसको कंडीशन क्या बोलते हैं, प्री एक्लेम्पसिया। बट अगर सीजर, सीजर या कन्वर्जन, कन्वर्जन के साथ प्री एक्लेम्पसिया वाले कंडीशन आए तो उसको क्या बोलते हैं अपन, एक्लेम्पसिया, ठीक है। तो इनके अंदर क्या होती है, ये दोनों, ये ड्रग MgSO4 देते हैं सीजर के अंदर और प्रीटर्म को प्रिवेंट करने के लिए। दूसरी दूस-, थर्ड नंबर आता है इसका जो मसल रिलैक्सेंट। अब मसल सिलेक्शन से क्या मतलब, जितने भी स्मूथ मसल्स होते हैं उसको ये क्या कर देती है, रिलैक्स कर देती है। अब अपन ने पढ़ा कि ये प्रीटर्म लेबर और प्रीटर्म बर्थ को ये प्रिवेंट करती है, तो कैसा करती है, जब मसल सिलेक्शन होती है वो क्या करती है, जैसे यूट्रस है, यूट्रस में मसल जितनी भी होती है उनको मतलब इंक्लूड, इंक्लूडिंग क्या है, यूट्रस के अंदर जो मसल्स होती है उनको भी ये क्या कर देती है, उनकी टोन को डिक्रीज कर देती है। अब जैसे टोन डिक्रीज हुई तो क्या होगा, जो पहले कन्वर्जन्स आ रहे थे, ठीक है, जो कॉन्ट्रैक्शन आ रहे थे किसके अंदर, यूट्रस के अंदर, तो कॉन्ट्रैक्शन क्या होंगे, कम हो जाएंगे इस ड्रग को देने के बाद, ठीक है। मतलब ये मसल से बनी हुई यूट्रस होता है तो उसके अंदर भी कॉन्ट्रैक्शन कम होंगे, और कॉन्ट्रैक्शन कम हुए तो क्या होगा, जो प्रीटर्म अगर कंडीशन है किसी अंदर तो कॉन्ट्रैक्शन को बंद करवा देंगे, इस वजह से ये इसके अंदर यूज में ली जाती है। अब इसके अंदर नॉर्मल रेंज के अंदर अपन बात करें तो इसकी नॉर्मल रेंज क्या होती है, नॉर्मल रेंज सीरम के अंदर, सीरम नॉर्मल रेंज सीरम के अंदर नॉर्मल क्या एक point one point two five से लेके टू पॉइंट फाइव, ठीक है, milli equivalent per litre, milli equivalent per litre इसकी डोज होती है। उसके बाद जब कंडीशन आती है इसके अंदर कुछ जैसे कि loss of deep tendon reflexes, ठीक है, या फिर रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, तो कुछ कंडीशन ऐसी होती है कि MgSO4 की अगर डोज ज्यादा हो जाए, ठीक है, तो उन कंडीशन के अंदर अपन बता सकते हैं कि इस कंडीशन के अंदर ये चीजें हो सकती है। लाइक जैसे अपन मानते हैं अगर सात से अगर MgSO4 की डोज, MgSO4 की डोज अगर सात मिली इक्विवेलेंट पर लीटर अगर अपन मानते हैं सात मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से अगर ज्यादा हो गई डोज तो उसके अंदर अंदर क्या होंगे, डीप टेंडन डीटीआर, जो डीप टेंडन रिफ्लेक्स है वो क्या हो जाएंगे, लॉस हो जाएंगे, ठीक है, वो लॉस आ जाएगा। उसके बाद अपन मानते हैं दस मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, ठीक है, दस मिली इक्विवेलेंट, अगर मान लो दस मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से अगर डोज ज्यादा हो गई, ठीक है, दस से मिली इक्विवेलेंट सात से ज्यादा हो गई तो क्या होगा, जो डीप टेंडन रिफ्लेक्सेस है वो क्या होंगे, लॉस हो जाएंगे। दस से ज्यादा हो गई तो दस से ज्यादा में क्या होंगे, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन आ जाएगा, मतलब जो रेस्पिरेशन है वो बहुत कम हो जाएगा और पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होगी, रेस्पिरेशन अच्छे से नहीं हो पाएगा क्योंकि उसकी जो डायफ्राम की जितने ही मसल्स है, ठीक है, रेस्पिरेशन में काम आने वाले वो सारे क्या हो जाएंगी, काम में नहीं आएंगे। उसके बाद अपन पढ़ते हैं उसके आगे एक और होता है पच्चीस मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, पच्चीस मिली इक्विवेलेंट पर लीटर। तो पच्चीस मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से अगर ज्यादा हो गई तो क्या होगा कि कार्डियक अरेस्ट आ जाएगा, मतलब कार्डियक अरेस्ट आ जाएगा। पच्चीस मिली इक्विवेलेंट मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से अगर सीरम के अंदर, ब्लड के अंदर अगर इसका लेवल दिखता है MGSO4 का, तो क्या अपन क्या मानते हैं इसके अंदर क्या हो जाएगा, कार्डियक अरेस्ट आ जाएगा। दस से ज्यादा हो तो डीप टेंडन रिफ्लेक्स चल जाएंगे, और सॉरी सात से ज्यादा हो तो डीप टेंडन रिफ्लेक्स चल जाएंगे, दस से ज्यादा हो तो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन आ जाएगा, और अगर पच्चीस से ज्यादा हो तो क्या होगा, इसके अंदर अपन को क्या होगा, कार्डियक अरेस्ट <clears throat> हो जाएगा। अब आते हैं इसके एडवर्स इफेक्ट के बारे में। तो एडवर्स इफेक्ट के जानने के लिए अपन एडवर्स इफेक्ट का क्या होता है सबसे पहले ये जानना होगा। एडी एडवर्स इफेक्ट को इफेक्ट क्या होते हैं, एडवर्स इफेक्ट। तो अपन बात कर रहे थे एडवर्स इफेक्ट के बारे में। तो ऐसे इफेक्ट जो क्या होते हैं कि ड्रग को देने के बाद दिखाई देता है पेशेंट के अंदर, उसको क्या बोलते हैं, एडवर्स इफेक्ट बोलते हैं। तो एडवर्स इफेक्ट के अंदर सबसे पहले अपन बात करते हैं फेशियल फ्लशिंग। फेशियल फ्लशिंग उस पेशेंट के अंदर देखने को मिलती है जो MgSO4 ले रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है इस फेशियल फ्लशिंग के अंदर क्या होता है कि जो फेशियल फ्लशिंग है ये क्या होता है, it is a early sign, ठीक है। ये सबसे पहले जो दिखने वाला जो साइन होता है, एडवर्स इफेक्ट होता है, वो कौन सा होता है, फेशियल फ्लशिंग होता है। उसके बाद अपन दूसरा नंबर बात करते हैं, दूसरा नंबर पे आता है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन।
दूसरा नंबर क्या होता है, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, कि उसके अंदर पेशेंट में अगर एडवर्स इफेक्ट मतलब जैसे उसकी टॉक्सिसिटी हो रही है उससे पहले, मतलब अगर साइड इफेक्ट दिखे टॉक्सिसिटी से पहले, जस्ट टॉक्सिसिटी पहले जो अपन को देखने में रेस्पिरेटरी डिप्रेशन देखने को मिलेगा, जो कि ये जता देता है कि भाई इसको टॉक्सिसिटी होने वाली है। उसके बाद क्या देखने को मिलेगा, हाइपोटेंशन देखने को मिलेगा, ठीक है, हाइपोटेंशन देखने को मिलेगा। उसके बाद यूरिन जो आउटपुट होता है, आउट यूरिन जो आउटपुट होता है वो कम, मतलब आउटपुट बाहर कम दिखेगा यूरिन का, ठीक है, डिक्रीज रहेगा यूरिन आउटपुट, ठीक है। अब यूरिन आउटपुट अगर डिक्रीज है तो क्या होगा, फ्लूइड का लेवल भर जाएगा बॉडी के अंदर। अगर फ्लूइड का लेवल भर गया बॉडी के अंदर तो क्या होगा, पल्मोनरी एडिमा होगा, ठीक है, और सिस्टमेटिक या बॉडी बॉडी के अंदर भी एडिमा अपन को देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर यूरिन आउटपुट नहीं निकला तो क्या हो जाएगा, अपनी बॉडी के अंदर फ्लूइड ज्यादा बनेगा, और फ्लूइड ज्यादा बनेगा तो क्या होगा कि जो बॉडी के अंदर जो जितना ही फ्लूइड है वो क्या करेगा, एक एडिमा के तौर पे दिखेगा, और वही एडिमा सर्कुले-, सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर क्या होगा कि पल्मोनरी एडिमा कॉज करेगा। अब इसके अंदर मैंने एक चीज और बता दी कि रेस्पा-, जैसे यूरिन आउट होता है उसके बाद क्या होता है, जैसे टॉक्सिसिटी हो जाती है, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है, टॉक्सिसिटी जस्ट पहले क्या होता है, जो रिफ्लेक्सेस होते हैं बॉडी के, रिफ्लेक्सेस होते हैं डीप टेंडन रिफ्लेक्सेस, ठीक है, जैसे नी जर्क रिफ्लेक्सेस, ठीक है, नी जर्क, नी जर्क रिफ्लेक्सेस, ठीक है, ये क्या होता है, ये भी लॉस होना स्टार्ट हो जाते हैं। अब नी जर्क रिफ्लेक्सेस क्या होता है कि एक हथौड़ा होता है, तो हथौड़ा नहीं होता वो, ठीक है, वो क्या होता है कि एक हैमर होता है, रिफ्लेक्स हैमर जिसको बोलते हैं, ठीक है, रिफ्लेक्स हैमर होता है एक ऐसे करके, ठीक है, उसके डंडा रहता है, रिफ्लेक्स हैमर का क्या होता है, तो उसके अंदर क्या होता है कि जैसे अपन नी जर्क रिफ्लेक्स चेक करें तो नी के ऊपर हल्का सी उसको टैप किया जाता है या उसको मारा जाता है। जैसे ही मारते हैं तो अपना पाँव जो नीचे वाला पाँव है एकदम से ऊपर की तरफ उठता है। जब अपना पाँव एकदम से ऊपर की तरफ उठता है उसको क्या बोलते हैं, पॉजिटिव रिफ्लेक्स, मतलब वो बंदा नॉर्मल है। अगर वो नहीं उठता, अगर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होती तो उसमें क्या हो जाता है कि जो लॉस रिफ्लेक्सेस का लॉस हो जाता है, मतलब डीप टेंडन रिफ्लेक्स है वो लॉस हो जाते हैं। उसके बाद अपन पढ़ेंगे कि जो न्यूबॉर्न होते हैं, ठीक है, न्यूबॉर्न के अंदर क्या होता है कि कंटिन्यूस अगर ये जो MGSO4 है उसको क्या होता है, अपन ज्यादातर क्या होता है इन्फ्यूजन में देते हैं। इन्फ्यूजन मतलब क्या होता है कि एक मशीन होती है जिसके अंदर इन्फ्यूजन रेट होती है वो फिक्स होती है, उस फिक्स रेट के तौर पे अपन दे देते हैं। लेकिन अगर ये कंटिन्यू चलती है, क्या ये इन्फ्यूजन अगर कंटिन्यू चलती है तो क्या होगा कि उसके अंदर ये टॉक्सिसिटी होने के चांस ज्यादा रहते हैं। किसके अंदर, न्यूबॉर्न के अंदर, न्यूबॉर्न के अंदर। तो अभी न्यूबॉर्न के अंदर टॉक्सिसिटी होगी तो उसके अंदर अपन को साइन क्या क्या देखने मिलेगा, एक तो देखने मिलेंगे स्लीपीनेस, बच्चा क्या होगा सोता रहेगा, और दूसरा एक नंबर, दूसरा नंबर क्या देखा, हाइपोटेंशन, दूसरा अपन को क्या देखने को मिलेगा? हाइपोटेंशन। न्यूबॉर्न के अंदर स्लीपीनेस और हाइपोटेंशन अपन को देखने को मिलेगा। और उसके बाद अपन पढ़ते हैं जैसे पोस्ट टर्म, एक चीज बता दूं आपको कि पोस्ट टर्म के अंदर अगर अपन MgSO4 use में ले रहे हैं तो उसकी ड्यूरेशन होती है चौबीस, बारह से लेके चौबीस आवर्स। मतलब पोस्ट टर्म के अंदर बारह से लेके चौबीस आवर्स तक अपन MgSO4 use में ले सकते हैं, वो भी किस किसके लिए? प्री eclampsia को प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद अपन पढ़ेंगे इसके contraindication क्या क्या होता है। तो contraindication, contraindication मतलब अपन ने अभी साइड इफेक्ट पढ़े, contraindication. अब साइड इफेक्ट पढ़े तो साइड इफेक्ट में अपन ने क्या पढ़ा कि यूरिन आउटपुट कम हो जाता है, ठीक है, तो ये साइड इफेक्ट है। तब इसके अंदर होता क्या है, जैसे साइड इफेक्ट के अंदर जो जो साइड इफेक्ट पहले से प्रेजेंट है पेशेंट के अंदर, तो वो contraindication. लाइक अपन मान लो जैसे किडनी फेलियर है किसी पेशेंट को, किडनी फेलियर, किडनी फेलियर है किसी पेशेंट को, किडनी फेलियर के अंदर अपन नहीं देते क्योंकि यूरिन आउटपुट पहले से, अगर किडनी फेलियर यूरिन आउटपुट पहले से कम है और जब अपन ये ड्रग देंगे तो उसके अंदर क्या होगा कि यूरिन आउटपुट और डिक्रीज होगा, जिससे क्या होगा कि पेशेंट के अंदर और कॉम्प्लिकेशन बढ़ सकते हैं। <clears throat> कार्डियक डैमेज या कार्डियक मसल डैमेज होती है, कार्डियक मसल्स होती है अगर वो डैमेज है, ठीक है, या कार्डियक स्ट्रोक है, कार्डियक स्ट्रोक हो गया, ठीक है, उसके बाद रेस्पिरेटरी डिप्रेशन है पहले से, या फिर किसी को बारह ब्रीथ पर मिनट से अगर कम है, ठीक है, पेशेंट को रेस्पिरेशन अगर कम है तो उसको भी नहीं देते अपन, ठीक है। सीवियर अगर <clears throat> सॉरी अगर किसी को हार्ट ब्लॉक है तो उसको अंदर भी अपन ये, ये अपन ड्रग यूज में नहीं लेते। तो ये चीजें ध्यान रखना है, कॉन्ट्राइंडिकेशन मतलब जिसके अंदर पहले से जो साइड इफेक्ट आ रहे हैं ड्रग के, वो कंडीशन पहले से ही प्रेजेंट है उसके अंदर, तो उस कंडीशन के अंदर अपन क्या करते हैं, वो चीजें नहीं देते। तो उसके बाद अपन बात करेंगे इंटरवेंशन। अगर नर्स को कुछ करना है, ठीक है, नर्स क्या क्या करेगी, जैसे नर्स अगर किसी को ये ड्रग चल रही है, ठीक है, इंटरवेंशन की बात करें तो ये, ये ड्रग किसी को चल रही है MgSO4, तो नर्स का काम क्या क्या होगा। सबसे पहला काम होगा कि वो वाइटल साइन चेक करेगी, और वाइटल साइन के अंदर क्या चेक करेगी, रेस्पिरेशन चेक करेगी, या फिर रेस्पिरेटरी डिप्रेशन चेक करेगी कि रेस्पिरेटरी डिप्रेशन तो नहीं है पेशेंट को, ठीक है। और हर तीस, हर तीस से साठ घंटे में वो क्या करेगी, उसको रेस्पिरेशन चेक करेगी। उसके बाद क्या है कि उसके बाद मॉनिटर करेगी, तीस सेकंड पॉइंट क्या है, मॉनिटर करेगी एमजीएस, मॉनिटर करेगी MgSO4 का लेवल। उसके बाद सेकंड नंबर क्या करती है कि जो नर्स है वो क्या करेगी, जो MgSO4 का लेवल है क्या करेगी, लेवल चेक करेगी, और वो लेवल चेक करेगी, अगर लेवल नॉर्मल है तो कुछ नॉर्मल रखेगी इन्फ्यूजन को, इफ, इफ अगर नॉर्मल से इंक्रीज हो, ठीक है, अगर इंक्रीज हो लेवल तो क्या करेगी, नोटिफाई करेगी, इसको करेगी एस सी पी को, ठीक है, एस सी पी को क्या करेगी, नोटिफाई करेगी। उसके बाद थर्ड नंबर क्या हो गया कि हमेशा ऑलवेज, ऑलवेज क्या करेगी, कीप bed side, हमेशा बेड साइड के अंदर कैल्शियम ग्लूकोनेट, कैल्शियम ग्लूकोनेट का इंजेक्शन हमेशा बेड साइड के पास में रहेगी। इफ अगर जैसे कि मान लो कि अगर एकदम से उसको वो हो गया, जैसे टॉक्सिसिटी हो गई पेशेंट को, तो जैसे ही टॉक्सिसिटी हो गई तो वहाँ पे जो कैल्शियम ग्लूकोनेट पास में पड़ा रहेगा तो वो अपन एडमिनिस्टर कर सकते हैं। तो उसके बाद और क्या करेगी, उसके बाद असेस क्या करेगी, असेस करेगी किसका असेस, असेस करेगी, रीनल फंक्शन का, कार्डियक फंक्शन का, ठीक है, ये मेरी फोटो आ रही है इधर तो, ठीक है, रीनल फंक्शन, कार्डियक फंक्शन, ठीक है, रीनल फंक्शन और कार्डियक फंक्शन को असेस करेगी। अगर मान लो, और वो कब करेगी, मान लो अगर पेशेंट MGSO4 ले रहा है तो उससे पहले असेस करना होगा, और चल रहा है उसके बाद भी असेस करना होगा, ठीक है। और उसके बाद लास्ट बात यह आती है कि ऑलवेज एडमिनिस्टर इन्फ्यूजन, ठीक है, ऑलवेज क्या करना है, ऑलवेज, ऑलवेज क्या करना है, जो MgSO4 है उसको हमेशा एक इन्फ्यूजन पंप के द्वारा एडजस्ट करना होता है, मतलब एडमिनिस्टर करना होता है, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है कि रेट फिक्स दी जाती है। इसके अंदर क्या होता है कि जो इन्फ्यूजन की रेट होती है वो रेट आराम से पेशेंट को अच्छे से पहुंच पाए, सॉरी अच्छे से पहुंच पाए। और जो मैंने आपको बताया रेस्पिरेशन, जो फर्स्ट नंबर पर रेस्पिरेशन लिया, रेस्पिरेशन चेक करना है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन के लिए, तो इसको क्या करना है और चेकअप करना है हर 30 से 60 से 60 मिनट में, हर आधे से एक घंटे के अंदर क्या करना है अपन को रेस्पिरेशन चेक करना है। उसके बाद अपन पढ़ते हैं कि उसके बाद क्या करना है कि जो नर्स है वो क्या करेगी, हर जैसे एक डोज आपने दे दी, ठीक है, मान लो एक सौ एम जी की डोज है, एक एग्जांपल लेते हैं, उसके बाद सौ एम जी के बाद दूसरी सौ एम जी की देनी है दो घंटे बाद, ठीक है, तो इन दोनों के बीच में जो गैप होता है इसके अंदर क्या करना है, रिफ्लेक्स चेक करना है। रिफ्लेक्स कौन से, पटेलर रिफ्लेक्स, पटेलर या नी जर्क रिफ्लेक्स, ठीक है, ये क्या करना है, ये डीप टेंडन रिफ्लेक्स है, डीप टेंडन रिफ्लेक्स है, ये क्या करना है अपन को पेशेंट में, मतलब देने से पहले और एक डोज हो गई उसके जस्ट बिफोर, मतलब कोई भी डोज दे रहे हैं उससे जस्ट पहले अपन को ये चेक करना होता है। या फिर अपन रिपीट, मान लो एक तरीके से रिपीट कर रहे हैं किसी डोज को, तब भी ये अपन को चेक करना है। उसके बाद क्या होता है, इसके बाद क्या होता है कि जो पेशेंट है, अगर किसी पेशेंट को MgSO4 administer कर रहे हैं, कोई नर्स एडमिनिस्टर कर रही है MgSO4, उसके डीप टेंडन रिफ्लेक्स चेक किए, ठीक है, और रेस्पिरेशन चेक किया।
किसी पेशेंट को MGSO4 देने से पहले डीप टेंडन रिफ्लेक्स और रेस्पिरेशन चेक करने जरूरी है अपन को, ये मस्ट है, मस्ट है, चेक करना ही पड़ेगा अपन को। अगर डीप टेंडन रिफ्लेक्स एब्सेंट है तो भी ये ड्रग नहीं देंगे। अगर रेस्पिरेशन 12 बीट पर मिनट, 12 बीट पर मिनट से कम है, ठीक है, सॉरी कम है, तो भी अपन इसको ये ड्रग नहीं देंगे, याद रखना। अगर 12 बीट से ज़्यादा है और डीप टेंडन रिफ्लेक्स प्रेजेंट है तो ही ये ड्रग एडमिनिस्टर करेंगे, याद रखना इस चीज़ को। उसके बाद मॉनिटर करना है अपन को, मॉनिटर, मॉनिटर यूरिन आउटपुट। जब वो ड्रग चल रही है, इन्फ्यूजन चल रहा है, उस टाइम अपन को क्या करना है, यूरिन आउटपुट मॉनिटर करना है और उसको मेंटेन रखना है भाई अगर 25 से लेके 30 एम एल पर आवर के हिसाब से मेंटेन रखना है उसको, 25 से लेके 30 एम एल पर आवर के हिसाब से। अगर ये कम हो गया, ठीक है, अगर ये कम हो गया तो इन्फ्यूजन तो अपन को सबसे पहले नोटिफाई करना है डॉक्टर को, एच सी पी को, ठीक है, डॉक्टर साहब को। उसके बाद अगर ये नॉर्मल है तो कोई टेंशन नहीं है, कम हो गया तो डॉ-, डॉक्टर को नोटिफाई करना है। अगर फिर भी, फिर डॉक्टर क्या बोलता है कि इसको स्टॉप करो ड्रग को, तो अपन को स्टॉप करना है, जो डॉक्टर एडवाइस करेगा वो अपन को करना है। उसके बाद में आता है अपन टी डी, डी टी आर क्या होता है। डी टी आर क्या होता है, डी टी आर के अंदर क्या होता है, डीप टेंडन रिफ्लेक्स। अब डीप टेंडन रिफ्लेक्स क्या होता है, डीप टेंडन रिफ्लेक्स के बारे में बता दूं मैं। इसके अंदर पॉइंट्स दिए जाते हैं। पॉइंट्स का अर्थ क्या हो गया, कुछ नंबरिंग दी जाती है कि पेशेंट को असेस कर रहे हैं अपन, ठीक है। तो उसको अंदर जैसे अपन ने हैमर लिया, वो रिफ्लेक्स हैमर, उसके द्वारा पेशेंट को असेस कर रहे हैं, तो पेशेंट के अंदर डीप टेंडन रिफ्लेक्स कैसे असेस करेंगे, उसके अंदर देखेंगे 0, 1, 2, 3 और 4, ये अपने नंबर दी जाती है। अगर किसी पेशेंट में डीप टेंडन रिफ्लेक्स एब्सेंट है तो उसको कितने नंबर दिए जाएंगे, 0 नंबर। अगर किसी पेशेंट में स्लगिश है, स्लगिश बोले तो मतलब आ रहे हैं लेकिन रुक रुक के या धीरे धीरे आ रहे हैं, ठीक है, स्लगिश है, डिमिनिश्ड बोल दो अपन इसको, डिमिनिश्ड है, ठीक है, तो उसको अपन लेंगे 1 नंबर। अगर किसी पेशेंट के अंदर नॉर्मल कंडीशन के अंदर नॉर्मल है और deep tendon reflex DTR, sorry जो डीटीआर है वो क्या हो रहा है, नॉर्मली प्रेजेंट है, तो उसको क्या देंगे, 2 नंबर। जो नॉर्मल कंडीशन होती है उसके अंदर अपन 2 नंबर पर रखते हैं पेशेंट। 3 नंबर में क्या होता है कि नॉर्मल से हल्का, मतलब हल्का सी इंक्रीज होता है, हल्का सी इंक्रीज होता है क्या, डीटीआर, मतलब रिफ्लेक्स है, रिफ्लेक्स है थोड़ा सी हाइपर एक्टिव है, हाइपर एक्टिव, थोड़ा सी हाइपर एक्टिव एक्टिव हो जाता है किसके अंदर, 3 नंबर में। अब 4 नंबर के अंदर क्या होता है, 4 नंबर में ये होता है कि जो डीटीआर है अपना, ठीक है, डीटीआर क्या होता है, डीटीआर क्या होता है, मोर हाइपर एक्टिव हो जाता है। इसमें क्या होता है, मोर हाइपर एक्टिव हो जाता है।
तो ये क्या हो गया अपन को डीटीआर असेस करने का। तो आज अपन ने MgSO4 पढ़ा है, ठीक है। MgSO4 में कौन से क्वेश्चन आता है, कहाँ से आता है, क्वेश्चन आते हैं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन आने का चांस होता है कि उसमें साइड इफेक्ट, सबसे ज्यादा साइड इफेक्ट हो जाता है कि MgSO4 का साइड इफेक्ट क्या होता है। अगर अर्ली साइड इफेक्ट पूछे तो फेशियल फ्लशिंग होती है, और उसके बाद पूछे तो क्या होता है, नॉर्मली ऑप्शन में सबसे ज्यादा ये रेस्पिरेटरी डिप्रेशन लिखा होता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट वही होता है, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन ही अपन को चेक करना होता है सबसे ज्यादा, क्योंकि वो कंडीशन है फिजियोलॉजी कंडीशन के अंदर देखें तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन ये देखते हैं कि सबसे पहले क्वेश्चन जो बनेगा वो आएगा रेस्पिरेटरी डिप्रेशन से। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन का क्वेश्चन आएगा कि सबसे पहले नर्स क्या चेक करेगी। दूसरा क्वेश्चन आएगा कि ऑलवेज बेड के bed side always always bed side के अंदर क्या होना चाहिए, तो कैल्शियम ग्लूकोनेट। कब? जब MgSO4 administer कर रहे हैं, ठीक है। और थर्ड क्वेश्चन ये होगा कि अगर डीप टेंडन रिफ्लेक्स एब्सेंट है, और अगर डीप टेंडन रिफ्लेक्स एब्सेंट है और उसके अंदर किसी पेशेंट के अंदर अगर 12 बीट पर मिनट से अगर कम रेस्पिरेशन है तो नर्स का सबसे पहला काम क्या होगा? सबसे पहला काम ये होगा कि MgSO4 को क्या कर देना, स्टॉप कर देना। सेकंड नंबर जो काम होगा वो क्या करना होगा, नोटिफाई द SCP। याद रखना इस चीज को कि अगर 12 बीट पर मिनट से अगर रेस्पिरेशन कम हो रहा है और डीप टेंडन रिफ्लेक्स एब्सेंट है तो सबसे पहले क्या करेगी नर्स, स्टॉप करेगी, और सेकंड नंबर क्या करेगी, नोटिफाई करेगी डॉक्टर साहब को, ठीक है। और तो आज बस ये इससे बाहर जो आपने पढ़ाया है इससे बाहर कुछ भी मुझे नहीं लगता आएगा, और ना कभी आज तक आया है MgSO4 के बारे में। और फिर भी अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन हो जो आपको लगता है कि आ सकता है तो प्लीज़ आप कमेंट के अंदर लिख दीजिएगा, तो हम आपका जल्दी से उसका आंसर भी कर देंगे। और जितना हो सके हम कि इसके अंदर 99% आपको कवर हो जाएगा MgSO4, ठीक है। तो खुश रहिए, मस्त रहिए और जिंदाबाद रहिए। तो अब चलते हैं हम अगली क्लास में आपको कुछ अदर टॉपिक पढ़ाए जाएंगे जिसके अंदर आपको कुछ और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएंगे। और हमारे nursing channel nursing up success, nursing success का जो चैनल है, Nursing Success का चैनल है, इसको क्या करना, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है अपने उन दोस्तों के साथ जिनको इन वीडियो की जरूरत है जहां से क्वेश्चन आते हैं, याद रखना, ठीक है। तो शेयर करना है, लाइक करना है और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना है। और मैं आशा यही करता हूं कि इनमें से जितने हम वीडियो लेके आएंगे इनमें से कुछ भी आपको बाहर ना मिले। तो अब मैं अलविदा लेते हैं हम आपसे। Thank you so much.